फ्रेंड्स, घर को ना मेंटेन रखना, ऑर्गेनाइज रखना इतना भी कोई मुश्किल काम नहीं है। हमारे घर में ही ऐसी बहुत सारी बेकार चीज़ें पड़ी होती है जिसको हम यूज़ करके अपने घर को मेंटेन रख सकते हैं, ऑर्गेनाइज रख सकते हैं और नीट एंड क्लीन रख सकते हैं। तो आज मैं कुछ ऐसे ही आइडियाज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसको कि आप अगर अपनाएंगे ना तो आपका बहुत सारा चीज़ घर का मेंटेन हो जाएगा, ऑर्गेनाइज्ड हो जाएगा। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो न्यू व्यूअर प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और लाइक कर लीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जो टिप्स अच्छा लगे तो, और बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो hey friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, ये है मेरा पहला आइडिया। तो ये देखिए, ये जो पानी की बोतल आती है ना, ये वही बोतल है। आप यहाँ पे कोक का भी बोतल ले सकते हैं, कोई भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह का। तो इसका मैंने ऊपर से इस तरीके से कट कर लिया है पार्ट को, और अच्छे से प्लेन कर लेंगे उसको, और नीचे से भी थोड़ा सा पार्ट कट करके निकाल दूंगी। बहुत आसान है फ्रेंड, छोटी-छोटी चीज़ों से घर के, घर में यूज़ करके आप घर को बहुत आसानी से ऑर्गेनाइज रख सकती हैं। तो ये देखिए, इसको मैंने बीच से भी कट कर दिया यहाँ से, और फिर ये दो पार्ट में हो गया तो इसको बीच से इस तरीके से काट दूंगी। दोनों को मैंने कट कर लिया है। तो अब इसके ऊपर जो है ना, कोई भी आप कलर पेपर हो, ये तो मैंने फोम वाला सिमर पेपर लिया है, आप चाहे तो यहाँ पे कोई कपड़ा वगैरह भी लगा सकते हैं। तो बस इसके माप का कट करूंगी और इसके ऊपर इस पेपर को चिपका दूंगी। तो पेपर मैंने इसके ऊपर चिपका दिया। अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो डेकोरेट करने के लिए जो है ना, ये लेस था मेरे पास पड़ा हुआ, उसी लेस का छोटा सा पीस काट के लगा दिया है। तो ये कुछ इस तरीके का बन गया है। तो दो बना लिया था फ्रेंड इस तरीके से मैंने। अब चलिए इसका यूज़ बताती हूँ मैं। तो हमारे जो कर्टन होते हैं ना, तो उसको अगर इस तरीके से बीच में जो पट्टी सी होती है बांधने वाली, वो अगर आपके कर्टन में नहीं है तो आप इस तरीके का ऑर्गेनाइज़र यूज़ करके उसको ऑर्गेनाइज़ कर सकते हैं अपने कर्टन को। ये देखिए, इसको बस जहाँ से कटा हुआ पार्ट है ना, वहाँ से पर्दे को लगा के इस तरीके से छोड़ देना है। दोनों को लगा दिया है मैंने, और देखिए बिल्कुल फ्री में ही हमारे घर में हमारा कर्टन होल्डर बन गया और देखने में भी अच्छा लग रहा है। तो आप इसका कलर अपने पर्दे के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं कि कौन सा कलर आपके पर्दे पे अच्छा लगेगा। तो ये देखिए, मैंने ब्लू बनाया था और ये कितना सुंदर लग रहा है। नेक्स्ट है फ्रेंड, जब हम इस तरीके से अपना मोबाइल फ़ोन चार्ज के लिए लगाते हैं ना, तो वहाँ पे अगर फ़ोन रखने के लिए कोई स्टैंड नहीं बना होता है तो हम क्या करते हैं, उसको चार्जर के ऊपर इस तरीके से रख देते हैं। अब वहाँ से गिरने का ख़तरा हो जाता है, कभी भी हाथ से ठोकर वगैरह लग गया तो। तो उसके लिए आप ना क्या करें, इस तरीके का छोटा छोटा पैकेट्स वगैरह घर में रहता है, ये बैग हो या कोई थैला वगैरह हो छोटा, उसके हैंडल को ना बस चार्जर में इस तरीके से फंसा करके आप चार्जर को लगा दीजिए, वहाँ पे आराम से ये अच्छे से होल्ड हो जाएगा। फिर आप उसके अंदर अपना फ़ोन रख दीजिए।
तो अब इस तरीके से आपका फ़ोन जो है ना सेफ़ रहेगा, सिक्योर रहेगा और आपका फ़ोन गिरने का ख़तरा ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरीके से फ्री में ही हमारा फ़ोन का होल्डर बनके तैयार हो जाता है और बहुत आसानी से हमारा फ़ोन इस तरीके से चार्ज भी हो जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड, इस तरीके का वायर जो है ना किसी भी चीज़ का हो, इधर उधर एक्स्ट्रा वाला फैला रहता है और वो बहुत ही मेशी मेशी लगता है जहाँ पे भी इस तरीके का वायर एक्स्ट्रा फैला हुआ हो। जैसे ये लैपटॉप का वायर था तो उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए ना मैंने ये जो प्लास्टिक की पट्टी नहीं आती है फ्रेंड लॉक वाली, वो लिया है और बस इसको अच्छे से समेट के इसको लॉक कर दूँगी। आप जब चाहें इसको कट करके निकाल लें। तो इस तरीके से आपका वायर वहाँ पर अच्छे से ऑर्गेनाइज हो जाता है। और मुझे इस वायर की यहाँ पर ना ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि लैपटॉप और चार्जर यहीं पे है, तो ये वायर एक्स्ट्रा ही फैला रहता था। तो एक्स्ट्रा वायर को आप इस तरीके से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से। दो मिनट के अंदर आपका सारा वायर ऑर्गेनाइज हो जाएगा। तब देख सकते हैं ये वायर कितनी अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड हो गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड, जैसे ये वुडन का ट्रे है ना, इसको जब भी हम यूज़ करते हैं तो चाय कॉफ़ी का वहाँ पे थोड़ा ना थोड़ा तो गिर ही जाता है और उसको जब आप धोएंगे या साफ़ करेंगे ना तो उसका लकड़ी का पॉलिश ख़राब हो जाता है। तो उसके लिए जो है ना मैंने ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन लिया है। ये चादर वाला जो आता है ना वो एकदम से सॉफ्ट होता है और ट्रांसपेरेंट भी होता है, तो वही लिया था मैंने। तो उसको बस उसके साइज़ का काट लूँगी ट्रे के और कट करके अब आप इसको अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर चाय सर्व कीजिए, कॉफ़ी, पानी, जो भी जो भी उसके ऊपर अगर गिरेगा ना तो हम इसको आराम से निकाल के इसको क्लीन कर सकते हैं। बहुत आसानी से क्लीन भी हो जाता है फ्रेंड। और फिर आप इसके ऊपर इसको यूज़ कर लीजिए। इस तरीके से आपका वुडन ट्रे वगैरह अच्छे से बचा रहेगा ख़राब होने से। नेक्स्ट है फ्रेंड, हमारा जो स्टैंड फ़ैन होता है ना उसकी जाली में बहुत सारा धूल कचरा जमा हो जाता है, तो उसकी क्लीनिंग के लिए ना आप इस तरीके का एक फोम सीट लें और उसमें ना आधा आधा इंची की दूरी पे इस तरीके से कट लगाना है फ्रेंड। पूरा काटना नहीं है फोम को, बस आधा दूर तक ही कट करेंगे। तो इस तरीके से हाफ हाफ इंच पे मैंने इसको कट लगा दिया है। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से कट लगाना है, इसमें पीछे पार से जुड़ा रहेगा फ्रेंड। ये देखिए इसमें सारे में कट लग गया है। अब सफाई करके दिखाती हूँ कितना आसान है। बस उसके कट को ना आप स्टैंड फैन के वायर में लगाइए और उसको खींचते जाइए। बहुत आसानी से आपका जो है ना फ़ैन एकदम से साफ़ हो जाएगा और बहुत इजी हो जाएगा इस तरीके से आपको फ़ैन की सफाई करना। तो ये देखिए कितना गंदा हो रहा था मेरा फ़ैन और कितना आसानी से ये साफ़ भी हो रहा है। और इसको ना फोम को साफ़ करना बहुत ही आसान है फ्रेंड। आप ना कोई भी सिर्फ पानी के अंदर इसको इस तरीके से डालिए और बस इसको निकाल के निचोड़ लीजिए, सारा गंदगी पानी के अंदर चला जाएगा और आपका फोम एकदम से साफ़ निकलेगा। आप फिर उसी फोम से अच्छे से क्लीनिंग कर सकती हैं।
अब देख सकते हैं मेरा फोम भी एकदम साफ़ हो गया है। बस अब इससे सारे ही फ़ैन को अच्छे से साफ़ कर लूँगी आगे पीछे हर तरफ, जिससे कि पूरा ही फ़ैन अच्छे से क्लीन हो जाएगा। ये देखिए कितना गंदा निकल रहा है इसमें से। इसी तरीके से सारे ही फ़ैन को मैं साफ़ कर लूँगी। तो आप देखिए सारा ही फ़ैन साफ़ हो गया है फ्रेंड, और इसमें जितनी भी धूल मिट्टी थी सारी निकल गई है। और ये जो निशान आपको दिख रहे हैं ना, ये गंदगी नहीं है, इसमें ना जंग लग गया है थोड़ा थोड़ा, तो वही जंग है ये। बाकी ये पूरा क्लीन हो गया है एकदम से, हर तरफ से, आगे से पीछे से एकदम से क्लीन हो गया है ये फ़ैन। तो बहुत आसान तरीके और टिप्स होते हैं फ्रेंड, जिसको आजमा करके ना आप अपना काम आसान बना सकते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड, इस तरीके का फर्नीचर आपके घर में भी शायद होगा। ये मेरा टेबल जो है ना, इसके नीचे जो है ना उसका जो स्टैंड लगा रहता है प्लास्टिक वाला, वो नहीं लगा हुआ है, जिसकी वजह से इसको जब भी खिसकाओ तो आवाज़ भी बहुत करता है और वहाँ पर का टाइल्स में स्क्रैच भी पड़ जाता है। तो इसके लिए ना ये एक आइडिया है फ्रेंड, इसके नीचे का जो ढक्कन बनाने के लिए मैंने ना ये क्या लिया है, ये पेंट का बोतल है, उसका ढक्कन यूज़ कर रही हूँ यहाँ पे मैं। बस ग्लू गन की मदद से इसके ऊपर सबको चिपका दूंगी, बहुत आसानी से ये चिपक जाएगा फ्रेंड। देखिए चारों को चिपका लिया है मैंने इसी तरीके से, और अच्छे से एक बार प्रेस कर करके इसको चिपका दूंगी ताकि अच्छे से चिपक जाए। अब ये देखिए चारों लग गया है, चारों पाया इसका बन गया है और मजबूती से लग भी गया है। अब जब मैं इसको यूज़ करूँगी ना, इसको कहीं भी खिसकाऊंगी, इतना कोई आवाज़ होगा फ्रेंड ना टाइल्स में स्क्रैच पड़ेगा, और फ्री में ही हमारा टेबल का जो है ना नीचे का पाया बन के तैयार हो जाएगा। और ये देखने में भी इतना गंदा नहीं लगता है फ्रेंड, क्योंकि चारों एक ही कलर का वाइट ढक्कन लगाया ना, तो वो देखने में भी अच्छा लगता है। तो है ना कमाल का टिप्स। नेक्स्ट है फ्रेंड, ये देखिए जिस तरीके से चार्जर वगैरह हमारे घर में इतने सारे हो जाते हैं ना, आप कितना भी इसको अच्छे से मोड़ के रखिए, कुछ करके रखिए, फिर से ये मेसी मेसी हो जाते हैं। तो इसको मैं आपको एक बार ऑर्गेनाइज करने का तरीका बता देती हूँ। मैं बस इसके वायर को इसी के ऊपर लपेटती हूँ और बस इसका जो पिन होता है ना उसको वायर के अंदर इस तरीके से फंसा देती हूँ। तो इस तरीके से ये ना आसानी से ऑर्गेनाइज्ड हो जाता है, बहुत मुश्किल नहीं लगता है, बहुत आसानी से ये इस तरीके से देखिए पिन को बस घुसा देना है लपेट के इसके अंदर और ये ऑर्गेनाइज्ड हो जाएगा आपका। तो देखिए सारा वायर अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज्ड हो गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड, जो हमारे फिल्टर का जो पानी का एक्स्ट्रा पानी निकलने का वायर होता है ना, वो अगर अच्छे से नहीं लगा हुआ हो तो उससे जो है ना पानी इधर उधर फैलता है। तो उसको ऑर्गेनाइज करने के लिए वही मैंने प्लास्टिक का वो जो पट्टी था उसको लिया है लॉक करने वाला, और बस उसको भी लगा दूंगी यहाँ पे। बहुत आसानी से ये लग जाता है। अब देखिए ये वायर एकदम से ऑर्गेनाइज हो गया, एक जगह हो गया, इधर उधर हिलेगा नहीं तो गंदा भी नहीं होगा मेरा किचन का जो सिंक है वो एरिया और अच्छे से ये ऑर्गेनाइज भी हो जाता है। नेक्स्ट है फ्रेंड, इस तरीके के हम ऑर्गेनाइज़र में बोतल वगैरह रखते हैं ऑर्गेनाइज करके। जब भी खींचिए वो हिलने डुलने लगते हैं, गिरने लगते हैं तो उसके लिए ना आप बस जो रबर होता है ना, आप अपने बालों में लगाने वाला भी रबर ले सकते हैं, नॉर्मली कोई भी रबर ले सकते हैं आप, और इस ट्रे में इस तरीके से लगा दीजिए और इसको ना सेट कर दीजिए अपने बोतल के साइज़ से कि बोतल अच्छे से टाइटली उसमें फिट हो जाए। तो ये देखिए मैंने बोतल के साइज़ से ही उसको रबर को अच्छे से सेट किया है। ये देखिए अब ये वाला बोतल भी रखूँगी, जो एक्स्ट्रा जगह बचा उसके बाद भी एक वायर लगा दूँगी। और देखिए एकदम से ये सारा बोतल ऑर्गेनाइज हो जाएगा। अब कितना भी खींचिए यह हिलेगा नहीं, डुलेगा नहीं, गिरेगा नहीं। तो इस तरीके का आइडिया आप अपना सकते हैं अपने ऑर्गेनाइज़र में छोटे छोटे बोटल्स वगैरह को रखने के लिए। नेक्स्ट है फ्रेंड, जब भी हम फ्रिज के अंदर ना कोई भी चीज़ रखते हैं, फ्रीज़र के अंदर एक्चुअली, तो वो ना चिपक जाता है उसका पेंदा फ्रिज में, तो उसका नहीं चिपकने के लिए ना आप उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए, अच्छे से ग्रीस कर दीजिए उसके पेंदा में, और फिर उस डब्बे में कुछ भी डाल के आप फ्रीज़र के अंदर रखेंगे ना तो वो चिपकेगा नहीं, वो आराम से निकल जाएगा। आप देखते हैं ना फ्रीज़र में कुछ भी रखा तो उसको निकालना मुश्किल हो जाता है, पर ऑयल लगाने से ना वो आराम से निकल जाता है। ये देखिए डब्बे में मैंने ऑयल लगा के रखा था तो बहुत ईजिली वो निकल जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड, जब भी हमारे कोई जैसे सेरेमिक की बर्नी हो या कांच का कोई बर्तन हो जिसमें कि ना स्मेल हो जाता है अचार का, या कोई चीज़ हमने ऐसा रख दिया जिससे स्मेल जा नहीं रहा धोने के बाद भी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तीन चार लौंग लेंगे और लौंग को ना किसी चीज़ में भी इस तरीके से अटका करके उसको जला देंगे। अच्छे से उसको आग पे जला देना है फ्रेंड। देखिए मैं भी जला रही हूँ उसको। इस तरीके से ना इतने देर तक जलाना है कि उसमें से धुआँ निकलने लगे अच्छी तरीके से। तो ये देखिए इसमें से धुआँ निकलने लगा। अब इस लौंग को ना मैं इस बर्नी के अंदर डाल दूँगी और एक डेढ़ मिनट के लिए ढक्कन बंद करके छोड़ दूँगी। उसके बाद जब ढक्कन हटाऊँगी ना, देखिए इसमें से धुआँ निकल रहा है। अब इसके अंदर ना सारा जो स्मेल था वो चला जाएगा और इसके अंदर ना सारे में लौंग का अच्छा सा स्मेल जो है हो जाएगा। इसका सारा स्मेल चला गया है फ्रेंड, और ये एकदम से आपका बर्तन हो कोई भी वो अच्छे से क्लीन भी हो जाएगा, स्मेल एकदम से निकल जाएगा। नेक्स्ट है फ्रेंड, हम ना छः ग्लास का सेट लाते हैं और यूज़ करते करते हमारे पास एक आध बच जाता है सब टूट फूट के, तो उसको आप इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं कि आप उसको अपना टिश्यू होल्डर बना सकते हैं। उसके अंदर आप थोड़ा सा टिश्यू को स्टाइलिश करके रख दें, जिस तरीके से मैं देखिए रख रही हूँ। इस तरीके से फ्री में ही आपका एक टिश्यू होल्डर बन के रेडी हो जाएगा और देखने में भी सुंदर लगता है फ्रेंड। आप चाहे तो इसको थोड़ा सा ग्लास को डेकोरेट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका फ्री में ही एक टिश्यू होल्डर बन के रेडी हो जाएगा।
नेक्स्ट है फ्रेंड, इस तरीके की जो हमारी सेरेमिक की प्लेट होती है चीनी मिट्टी वाली, उसमें ना एक के साथ एक को रख दीजिए तो उसमें ना स्क्रैचेज पड़ जाते हैं रगड़ खा के एक दूसरे के साथ। तो उसको रखने के लिए आप जो है ना टिश्यू पेपर का यूज़ कर सकते हैं। कोई भी आप इस तरीके से टिश्यू पेपर लें और उसको बीच में इस तरीके से रखते जाए। हर प्लेट के बीच में फ्रेंड उसको एक एक टिश्यू पेपर को रखती जाऊँगी जैसे मैं रख रही हूँ। तो सारे प्लेट के बीच में ना टिश्यू पेपर रख दूँगी। इस तरीके से आप अगर अपने प्लेट्स को ऑर्गेनाइज करेंगे ना, उसमें स्क्रैचेज बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे और ये एकदम से सेफ रहेंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मैं मिलती हूँ ऐसे न्यू आइडियाज़ के साथ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।